तो जैसा कि आप सभी बच्चों को पता है कि हम लोग क्लास नाइंत का बीसे गनीत और चैप्टर वन नंबर सिस्टम का जो है रिवीजन कर रहे थे और पिछली क्लास में हमने पढ़ा था कि नेचुरल नंबर और पून संख्या और पूनांग पे आधारित कुछ वड़ प्र प्रस्नों को सॉल्व करते हैं असाथ में हमने पूनांको को गुना करना सीखा था पूनांको को गुना करना कैसे सीखा था तो जैसे मैंने बताया था कि अगर दो माइनस में रहे अगर माइनस माइनस गुना होगा तो क्या बन जाता था प्लस बन जाता था फिर मैंने बताय या 1- माइनस में रहे, इसमे गुना हो एक Plus rate में रहे और इसमे गुना हो एक ne- तो दोनों ही condition में माइनस बना रहे हैं, जैसे example तो माइनस पांच में अगर गुना करते हैं, माइनस 5 से तो यह क्या बनेगा प्लस 25 बनेगा इसी परकार अगर पहला प्लस में रहे और दूसरा माइनस में रहे तो खुछ किसी पर अधारित हमने लास्ट क्लास में सारी चीजे पढ़ी थे सबी वच्चों को किलियर है तो एक बार वाई टाइप कर देजी, डाउट है तो N टाइप किलियर है सबी वच्चों को किलियर है, very good, very good, बहुत अच्छा, चलिए तो अब हम इससे आगे बढ़ते हैं और आज हम लोग सीखेंगे कि पुनांको को कैसे घाटाते हैं और कैसे जोड़ते हैं दोनों को साथ में देखेंगे तो बहुत साउधानी से पढ़िए गाई यह important topic है बहुत ज्यादा important है तो मैं दुबारा से एक बार पूनांक आप लोग को बता देता हूं बहुत important topic है कहीं पे भी आप ध्यान वठेगा तो गलत हो जा संख्या में हम नियकार आत्मक संख्या को जोड़ देते हैं तो यह क्या बन जाता है पूनांक बन जाता है और पूनांक क्या होता है तो आपको समझ में आ गया होगा है एक सेकेंड़ कि अगा सर्दिन का वो पागयो पूनांक के क्या होता है कि लिए रहना सभी वच्छों को कि यह यह आगे वरभतें तो आज हम में इन्व को जोड़ना और धड़ताना सिखिए ध्यान से देखिए हैं जैसे जोनो का अगर समान चिन होगा, इनको जोड़ा जायगा, जैसि यह 12 जो है, इसके आगे कुछ नहीं हो, तो क्या है? प्लस है, और यह जो 4 है, तो इसके आगे प्लस लिखाईए, यानि दोनों क्या है? प्लस में है, तो जब इसको हम क्या करेंगे? जोडेंगे, तो 12 चार कितन हो जाएगा सुला हो जाएगा और यह प्लस में ही रहेगा अब देखिए एक माइनस बारे है और यह माइनस पोड़ है अब हम इसको जोड़ेंगे तो क्या बनेगा माइनस ही रहेगा क्या रहेगा माइनस ही रहेगा क्योंकि माइनस बारे है और यह माइनस पोड़ है दोनों म माइनस में है, दूसरा प्लस में है, यहां पे पहला प्लस में है, दूसरा माइनस में है, तो यहां पे आंसर कैसे निकलेगा, तो देखिए, यहां पे बारा जो है, चार से बड़ा है, तो बारा में से चार जाएगा, तो कितना आएगा, आठ, अचीन किसका लगेगा, जो 12 बढ़ा है, प्लस में है, तो answer आएगा प्लस है. क्या यह चारो कोशन सभी बच्चों को clear है, कैसे हम लोग कर रहे हैं? सभी बच्चों को clear है? Clear है न, सभी बच्चों को? Very. मैं दुबारा से एक बार बताता हूं, फिर से एक बार सो लिए गा. इस 12 के आगे कुछ नहीं है, तो प्लस में है, और इस 4 के आगे अलेडी प्लस है, यानि दोनों ही प्लस में है, तो क्या करेंगे, simply जोड़ देंगे, answer भी प्लस में आएगा. यहाँ पे माइनस बारे हैं, और यह माइनस चार है, तो दोनों को जोड़ेंगे, तो माइनस बारे और माइनस चार कितना हो जाएगा? माइनस 16 हो जागा, यानि दोनों माइनस में तो माइनस होगा, लेकिन जब कभी एक माइनस में रहे और दूसरा प्लस में रहे, तो इस कंडिशन में घटाते हैं, जोडते नहीं है, तो अब बारे में से 4 जाएगा, तो कितना आएगा, 8 आएगा, चिन किसका लगेगा, 4 वाले बारे वाले का, तो जो बड़ा रहता है, बारे बड़ा है, तो माइनस 8 होगा, इसी प्रकर यहाँ पे देखिए, बारे प्लस में है और माइनस 4 है, यानि एक प्लस में, एक माइनस में, तो यहाँ पे हम क्या करेंगे, घटाएंगे, तो बारे में से 4 गया, 8, चिन किसका ल चलिए, अब इसी पे अधारित कुछ प्रस्न कराता हूं, ध्यान से देखिएगा, देखिए, यहाँ पे 16 आया है, यहाँ पे माइनस 8 आया है, और यहाँ पे 8 आया है, एक दम असान है, तो यहाँ पे क्या लिख्या गया है, देखिए, इसको पढ़िएगा, दो समान चीन माले पुनांकों में सदेव योग होता है, अब पुनांकों के चीन के समान आता है, यानि अगर दोनों का समान सेन में, यह प्लस में, यह भी प्लस में, तो प्लस आएगा, यह माइनस में और यह भी माइनस में, तो माइनस आएगा, ठीके, यदि दोनों पुनांकों के आग जब एक माइनस में रहेगा, एक प्लस में रहेगा, तो घटाया जाएगा में है तो इसको कैसे करेंगे ध्यान से समथ यह पहले इन दोनों को solve करेंगे पहले इन दोनों को क्या करेंगे solve करेंगे तो बारा चार कितना हो जाएगा 16 बारा चार कितना हो जाएगा plus 16 अब फिर इसमें plus करना है कितने से minus 11 से तो मैंने क्या बता है था कि एक प्लस में रहा है और एक माइनस में रहा है, तो हमेशा घटता है, तो अब हम क्या करेंगे, एक प्लस में है, एक माइनस में है, तो घटेगा, शुल्ल में से ग्यारे गया कितना आएगा, पांच, बड़ा कौन सा है, शुल्ले वाला की ग्यारे वाला, शुल्ले वाला, अगे बढ़ते हैं दूसरा दिखिए यह माइनस बारे है और माइनस चारे तो दोनों जुड़ जाएगा जब दोनों सेम चीन रहता है तो माइनस पारे और माइन्स थार कितना हो जाएगा, मैने 16 और यहां पर क्या हे? प्लस में-1 घ्यार हे, अब दीखिए मैंने कहा था दोनु मैइनस में आ गया, तो क्या होगा, जूर जाएगा तो मैनैस 16 और मैइनस 11 कितना हो जाएगा, सा्थ और यहां पर होgas़ देना क्यार आएगा माइनस 27 चले इस प्रस्ण को देखिएगा यहां पर मैइनस बारे हो और यहां पर प्लस पूर यानि एक जो है माइनस में एक प्लस में तो घटेगा तो माइनस बारे और एक प्लस हो रहे हैं तो घंटेगा 12 में से चार गया खितना है आठ कौन बढ़ा है 12 वाला की चार वाला की वाला Credit सॉगा 6 हो इसमें से मईश करना की तonा माइनस के 11 है अब आप देखिए 1-8 है और –1-1. you just weeds दोनों जो माइनस माइनस गुनाओं के प्लस बन जाता है इसको एक चोड में लिखेंगे माइनस आठ प्लस 11 अब देखें यहां पर क्या हो गया e11 हो गया प्लस में और एक हो गया एक गहटेगा तो कितना दो एगा 3three zone means ाथ तीन बढ़ा कॉन सा ए11 यहां पर प्लस 3 और जाएगा किलिए रहे सभी वच्छी को किलियर है अब यहां पर दिखिए यह प्लस में है और यह माइनस में तो क्या होगा यहां पर यह माइनस गुने माइनस जो है प्लस बन जाएगा तो 12 आप प्लस यहां पर 4 हो गया आए प्लस माइनस माइनस हो जाएगा तब यह पहला दुगों जूट जाएगा कितना हो जाए करके answer आएगा यहां पर पाच किया आप लोगों को समझ में आ रहा है जिस बच्चे को नहीं आ रहा है आप एंटाइब दिए जल्दी से जिस भी बच्चे को नहीं आ रहा है एंटाइब तीजए कि अब देखिए इसी कोसें को करने का दुसरा तरीका बताता हूं ध्यान से समझीएगा देखिए जैसे प्रस्ण अगर इस परकार से आ जाता है माइनस 3 इसमें प्लस करना है माइनस 4 से अब फिर मान लेते हैं प्लस करना इसमें माइनस 5 से तो एक चीज आपने कल पढ़ाता अगर याद ओगद कि माइनस गुने मा माइनस गुने प्लस, हमेशा ही क्या होता है, माइनस होता है, अगर ये आपको याद है, क्या ये सभी बच्चों को याद है, कि अगर माइनस में गुना होगा माइनस से तो प्लस, आप प्लस में गुना होगा माइनस से तो माइनस, ये माइनस में गुना होगा, प्लस से तो मा करेंगे यहां पर –3 प्लस में गुना होगा –6 उए तो क्या आएगा –4 आएगा फिर यहां पर प्लस में गुना होगाtat माइनस से यहां पर तो क्या आएगा ons 5 आएगा ठीक है अब देखिए सब माइनस में एख फी पार सलिओ फी заним किlla करहें तो एक प्रस्न किजिए तो सभी बच्चे, सभी बच्चे इससे स्वल्व किजिए तो, सभी बच्चे इससे स्वल्व किजिए और आंसर बताईए, सभी बच्चे इससे स्वल्व करेंगे और आंसर बताएंगे, कि आंसर क्या होता है। चल्ड़े करते हैं कैसे होगा देखिए चेक करते हैं देखिए ध्यान से यहां पर क्या लिखा है आट मैनेस में गुना होगा मैनस से तो क्या होगाпिछ चार हो जाएगा आप फिर यहां पे प्लस में गुना होगा माइनस से क्या हो जाएगा माइनस हो जाएगा यहां पे तीन हो जाएगा अब देखिए यह प्लस में है और बाकी सब माइनस में तो यह माइनस वाला आपस में जूर जाएगा माइनस एक ग्यारा आप प्लस खोड है अब देखिए एक माइनस में ए तो एक प्रसन कीजिएगा सभी वच्चे ध्यां से, माइनस 3 में प्लस करना है माइनस 4 को अफिर प्लस करना है माइनस 5 को सभी वच्छे इसका अंसर बताएंगे अंसर बताएंगे सभी वच्छे इसका चलिए चेक करते हैं यहां पर माइनस 3 तो माइनस 3 रखेंगा अब यहां देखिए प्लस में गुना होगा माइनस से तो क्या आएगा माइनस 4 फिर यहां पर प्लस में गुना होगा माइनस से तो क्या आएगा माइनस 5 तीनों ही, माइनस में तो क्या हो जाएगा, माइनस बाड़ा आंसर हो जाएगा, किलिए रहे समय बच्चो को, किसी भी बच्चे को doubt है तो n-type किजिए, किलिए तो y-type किजिए, किलिए रहे न, एकदम आसान था, एक कुषन और कर दिजिए जल्दिय से समय बच्चे, इदे तो सावी बच्छे? चलिए चेक करते हैं, माइनस साथ है तो माइनस साथ, अब यहाँ पर क्या होगा? प्लस में गुना होगा, माइनस से तो क्या आएगा? माइनस नौँ, फिर प्लस में गुना होगा, माइनस से तो क्या आएगा? माइनस तीन, अब माइनस तीनो है तो माइनस में आंसर आएगा, साथ मिनों जो रेंगे 16, 16 में 3 जो रेंगे तो 19, तो माइनस 19 जो है आंसर होजाएगा, किलिए लेन सभी बच्चों को, कोई भी बच्चा अगर doubt है तो n टाइप की दिए, सभी बच्चों ने y टाइप किया, चलिए, पोल सेक्षन में प्रस्णा है, आंसर किजिएगा, माइन पोल सेक्षन में आंसर करेंगे, कोई भी बच्चा जो है, यहाँ पे आंसर नहीं करेगा, सभी बच्चे जो है, पोल सेक्षन में आंसर करेंगे, कहां आंसर करेंगे, पोल मैंने अभी दिया नहीं है, तो सभी बच्चे आराम से पहले solve करेंगे, और जब मैं पोल दूँग तो आंशर करेंगे सभी दे पहले सौल गिजीए जलबाजी नहीं है आराम से आंसर क켜दे में भी जल्दवाजी नहीं है, एकदम आराम से आंसर किजिए. जल्दवाजी, देखिए, दो बच्छों का आंसर गलत हो गया, सिर्फ जल्दवाजी में. आराम से आंसर किजिए, कोई जल्दवाजी नहीं है, एकदम आराम से आंसर करना है. कहीं पर आप लोग गल्पी करते हैं, जल्दी जल्दी में गलत कर देते हैं, अराम से आंसर किजिए, कोई जल्दबाजी नहीं है, अराम से आंसर किजिए, लास्ट के टेन से के टेन, टेन, नाइन, एट, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, very good, तभी बच्चों ने उत्तर किया है, पांच बच्चों का गलत है, बाकी सभी कर सही है, चलिए समस्ते हैं, ध्यान से दिखिएगा, यहां पे माइनस गया रहे हैं, तो माइनस गया रहे, अब प्लस में गुना होगा माइनस है, प्लस में गुना होगा माइ माइनस है, तो माइनस होगा, अब प्लस में गुना होगा माइनस है, तो क्या आएगा, माइनस आएगा, तो माइनस 3 होगा, अब माइनस 11 में 5 जो रहेंगे, तो माइनस 11, माइनस 16 में 3 जो रहेंगे, तो माइनस 11, तो आंसर क्या हो जाएगा, option C, अगर किसी बच्चे को doubt है तो n टाइप कीजिए, किलियर है, तो y टाइप कीजिए, जल्दी से, किलियर है न सबी बच्चों को, very good, very good, चलिए, इस प्रस्ण का उत्टर हो गया, option C, एक question कीजिएगा, यहाँ पे जल्दी से, minus 3 में, minus करना है, minus 5 को, अब plus करना है, minus 4 को, सबी बच्चे, इसे solve कीजिए तो, क्या answer आएगा, solve कीजिए सबी बच्चे, गलत answer है, सुमीत आपका, सबका answer गलत आ रहा है, आप लोग ध्यान से नहीं करते हैं, इसलिए गलत हो रहा है, सबका गलत हो रहा है, सबका गलत हो रहा है, ध्यान से नहीं करते हैं, तो, गलत होगा, एक भी बच्चे का सई उतर नहीं है, सबका गलत है, अब यह भी मैंने बताया था, कि माइनस में गुना होगा, माइनस से तो प्लस बनेगा, यह तीन फर्मूला हमेशा याद रखिएगा, अब देखिए, यहाँ पे माइनस 3 है, तो माइनस 3, अब यहाँ पे माइनस में गुना होगा, माइनस से तो क्या बनेगा, प्लस 5, अब फिर यहाँ पे प्लस में गुना होगा, माइनस से तो क्या बनेगा, माइनस 4, अब अगर आप ध्यान से देखेंगे, तो यह एक प्लस में बाकी दोनों जो है माइनस में इन दोनों को जोर देंगे माइनस तीन और माइनस चार कितना हो जाएगा माइनस साथ आप पलस में कितना है पांच अब दिखिए एक माइनस में एक प्लस में तो घटाएंगे साथ में से पांच गिया दो चीन किसका लगेगा जो बड़ा है साथ वला बढ़ा है, साथ कर्चीन क्या है, माइनस, तो आंसर आएगा, माइनस दू, समझ में आया सभी बच्चों को, कैसी कर रहे हैं, क्या ये सभी बच्चों को किलियर है, माइनस दू होगा, माइनस दू, किलियर है सभी बच्चों को, चली, एक दूसरा प्रसे दे रहा सबी बच्चे उसका आंसर करेंगे। आंसर कीजिए तुस सबी बच्चे इसका। आंसर कीजिए सबी बच्चे चैट सेक्चन में। गलत आंसर आया है, अभी तर किसी का सही आंसर नहीं आया है। आप लोग जल्द बाजी में करते हैं, इसलिए गलत होता है। देखिए ध्यान से। यहां पर माइनस चार है तो माइनस चार और यह माइनस गुने माइनस क्या बन जाएगा। प्लस पांच बन जाएगा। यहां पर प्लस गुने माइनस क्या बन जाएगा। अब अगर आप द्यान से देखिएगा तो यह मैइनस 4 है और यह मैइनस 5 है तो यह डोनों जूट जाएगा आपस में तो मैइनस 4 मैइनस 5 कितना हो जागा? अब देखिए बड़ा कौन सा है मैइनस वाला तो मैइनस का छीन लगेगा नो में से 5 ना जाएगा? कर देते हैं के लिए रिस सभी वच्शों को देखे पूस्पा आफ फी चा़ को फेंश लिकर रहे हैं THAT के ज्वल जल्द वाजी में आप लोग गलत करते हैं लुभ कि रखते हैं सिर्फ गलत करते हैं इसका अंसर कीजिए तो सभी वच्चे कि अगर जुद्वाजिंग हैं कि अधिर था चेल्ट करें कि अधिम्सिप्ट करेंग जल्द पाज़ी नहीं है देखिए अलग अलग अंसर आ रहा है सभी बच्चें आन्सर कि द्यूद्य इस बार ज्यांदा बच्चो का अंसर सही आया देखिए ठेट हो देखिए 들어 你 double देखिइ माइनस तो माइनस तीं लिखिए माइनस माइनस क्या बन जाएगा प्लस-4newills अब गता हेगा इंगे डिक दो आंसर हो जाएगा किरिया ने सभी बच्चों को नमस्ते जी मैं वह क्लास में जाए हुआ हूँ माइक में उट किजी अपना चलिए पोल सेक्षन में सभी बच्चे इस कोस्टन का आंसर करेंगे तो आराम से पहले करें जल्द बाजी नहीं है जैसे पिछला कोस्टन आपने किया था ठीक इसी प्रकार का ये भी प्रस्ण है आराम से प्रस्ण को देखिए अब फिर इसको कॉपी पे सॉल्व किजिए जो आंसर आएगा पोल सेक्षन में आंसर किजिए जल्द बाजी नहीं करना है इसलिए मैंने अभी पोल नहीं दिया है पोल आपको 30-40 सेकंड के बाद दूँगा तो आप लोग पहले कॉपी पे सॉल्व किजिए फिर पोल में आंसर किजिएगा जल्द बा सबी बच्छे पहले कॉपी पे सॉल्व करेंगे फिर पोल में आंसर करेंगे मुर्मिल सेह जी माइनस उन्नीस जी गलत जवाब है अम आई कॉन करके ऐसा बोलिएगा मैं क्लास से बाहर कर दूँगा ठीक है चलिए जिनका हो गया है वो पोल सेक्षन में आंसर करेंगे माई कॉन करके नहीं बोला है और भी कुछ बच्छे तो गलत ही बोल देते हैं माई कॉन करके सब्सक्राइब करेंगे जल्द वाजी में गलत हो रहा है माईनस उन्नीस आंसर नहीं होगा मैंने कितनी बाहर बताया फिर भी माईनस उन्नीस को आंसर कर रहे हैं आप लोग एक बच्छा बोल दिया गलत आप लोग आंसर करना शुरू करते हैं माईनस उन्नीस इसका आंसर नहीं होगा कोई भी बत्चा कुछ भी गलत बोल देगा और आप लोग आंसर करेंगे इस, लॉएफ होग स्ब्किन हैं, लॉओव स्टेख नोगा क्या साथ, टू 2, 1. देखिए, ध्यां से, इतने आसान कोछ़ साने, अप यह अभी बता है ता, माइनस से ग्या रहे तो माइनस से ग्यारे लिखेंगे, यह दोनों माइनस में तो क्या بن जाएगा, माइनस गुने माइनस प्लस पांच बन जाएगा यहां पर मैंनस में है तो थीटना है यहां और रहता है, प्लस मेंisel लगेगा। अगर किसी बच्चे को कुछ भी पूछना है, माई कॉन करके पूछ सकते हैं, अगर किसी भी बच्चे को डाउट है, तो माई कॉन करके पूछ लिजे, नहीं जी, किसी भी बच्चे को डाउट है, माई कॉन करके पूछिए, पूछिए अगर डाउट है तो कि लिए रहे न सभी वच्छों को चलिए अब हम निक्स को ते इस प्रसन का उच्छार हो जाएगा ऑप्शन अब देखिए अगर प्रसन कुछ इस पर टारका आ जाए जैसे जैसे प्रसन ऐसे आजाए 15 माइनस तो क्या आएगा माइनस तो क्या आएगा माइनस तीन अब देखिए ये प्लस में और ये दोनों माइनस में तो जोर देंगे 15 माइनस 3-4 कितना हो जाएगा माइनस 7 आप 15 में से 7 जाएगा तो कितना आएगा 8 बड़ा कौन सा है 15 वाला तो आउसर आएगा 8 अजैं सब्सका mutual आला मैं सब्सका gramm आला मैं सब्सका एाध्विय। आएगा पाला आएगा नाएगा है कितना है कितना है जल्द वाजी में आंसर गलत हो रहा है, आराम सिखीजिए, उस्पा ने 20 आंसर किया है, क्या ही कहें, 15 लिखा ने 20 ने 20 सी प्लास में गुणा होगा माइनस हैं तो क्या है आएगा, माइनस चट्पोर, फिर पलास में गुणा होगा, माइनस 3, आप देखें, यहां पे 13 है तो 13, आफ तो 13 में से 7 जाएगा तो कितना आएगा, 6, तो आंसर किया हैगा, पलास 6, कि लिए देखिए पुस्पा का गलत था और किसका गलत था पुस्पा का गलत है और सत्वीर मिल लाम से जो बच्चा है उनका गलत है बाकि सभी का सही चरी नेक्स प्रस्णा कीजिए देखिए यहाँ पे है 15-12 अब प्लस-3 तो ध्यान से देखिए यहाँ तक तो solve एकेवल इस पॉल सेक्षन में आंसर बताईएगा अराम से कुपी पर पॉल सेक्षन में आंसर बताईएगा तो सर पॉल ओपन कर दो इसी जल्द बाजी में उत्र गलत होता है अलगवक जादातर बच्चों का उत्र गलत ही आ रहा है जितने बच्चों ने आंसर किया है लगवक सभी का गलत ही आया है एक बच्चे का भी सही नहीं है अभी तब सबका गलत है यही कहते हैं जल्द वाजी में जो बच्चे करते हैं न हमेशा ही गलत होता है साहिल आपका सही है साहिल सही है करें कि आप कि अ कि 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 पॉल के टाइम में कॉपी नहीं दिखाना है पॉल एंड होने के बाद कॉपी दिखाना है लास्ट के टेन सेकेंड टेन नाइन एट सब्सक्राइब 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 प्राइब प्री टू वन देखिए कैसे करेंगे एक तम आसान सवाल है 15 लिखा हो गया है तो 15 लिख देंगे माइनस लिखा गया है 12 लिख देंगे आप प्लस गुने माइनस होगा तो क्या आएगा माइनस तीन आएगा आप देखिए यहां पे यहां पे 15 हो गया आप दोनों माइनस में तो माइनस बारे तीन इतना हो जाएगा 15 तो माइनस 15 15 में से 15 जाएगा तो क्या आएगा जीरो तो आंसर होगा option D तो एक दम एक लाइन का question था सिर्फ एक लाइन था फिर भी 6 बच्चों का आंसर गलत था ठीक है छे बच्चों का आंसर इसके बावजूद गलत था कि लिए रहे सभी बच्चों को तो वाई टाइप कीजिए डाउट है तो एन टाइप कीजिए इस परसने का उत्तार हो जाएगा option D चली तो आप लोगों ने जोड़ना और घटाना तो सीख लिया अब हम सीखते हैं भाग देना कि पुनांकों को कैसे भाग देते हैं तो एक बात बताईएगा मैंने आप लोगों कल दो चीज़े सिखाई थी कि अगर गुना होगा दोनों माइनस में गुना होगा तो क्या बन जाता है प्लस बन जाता है एक्जामपर जैसे माइनस तीन में गुना होगा माइनस दो से तो क्या बन जाएगा प्लस जे बन जाएगा यह पहला परकार था दूसरा परकार क्या बताया था कि दोनों प्लस म में हो गुना होगा एक प्लस से तो क्या बनेगा माइनस जैसे माइनस तीन में गुना होगा अगर चार से तो क्या बनेगा माइनस बारा इसी परकर चौथा एक्जामपल बताया था कि माइनस में प्लस में गुना होगा माइनस से तो क्या बनेगा माइनस एक्जामपल में अग रवीना चिंपा नाम से जो बच्चा है रवीना चिंपा नाम से जो बच्चा है मैं उसको क्लास से बाहर कर रहा हूं यह बच्चा क्लास को डिस्टर्ब कर रहा है रवीना चिंपा नाम से जो बच्चा है क्लास से बाहर कर रहा है रवीना चिंपा नाम के बच्चे को मैंने क्लास से बार कर दिया इसको क्लास में एंट्री नहीं मिलेगी यह क्लास को डिस्टर्ब कर रहा है अभी यह क्लास में नहीं जुड़ सकता है ठीक है चलिए सभी बच्चों के लिए नहीं आता कि लिए ना इसे जो भी बच्चे करते मैं उनको हमेशा के लिए क्लास से बार कर देता हूँ, अब वो क्लास में नहीं आ सकते हैं। देखिए, तो जैसे ये गुना आपको आता है, सेम टू सेम भाग होता है, कोई भी अंतर नहीं होता है, थोड़ा सा भी अंतर नहीं होगा, कैसे तो देखिए? माइनस में भाग हुगा माइनस से, तो हुगा plus publish क्या होगा plus जिसे मैम होगा, माइनस में भाग होगा माइनस से प्लस हुगा example माइनस 10 में अगर मैं भाग दोंगा माइनस 2 से तो आंसर आएगा यह पहला प्रकार हो गया जो same to same है एक नमर के जैसा, कोई अंतर दिख रहा है जी, कोई अंतर नहीं दिखेगा, इसी पकार दूसरा एक्जामपल देखिए, अगर दोनों प्लस में हो, जैसे यहां पे मैंने 10 लिख दिया, और भागा कर दिया 2 से, दोनों प्लस में हैं, तो आंसर क्या हैगा, प्लस में ही आएग इसमें मैंने अगर भाग दे दिया, दूसरे को प्लस से, तो आंसर क्या हैगा, माइनस पांच आएगा, यानि कि अगर एक माइनस में हो, और भाग देंगे कितना से, प्लस से, तो माइनस आता है, कोई अंतर इसमें नहीं होगा, तिसरे में, अब चौथा देखिए, अगर म आप अल्रेडी पढ़ चुके हो, बस चीन बदल जाएगा, किरिया वही है, कि लिए ने सभी वच्चों को, आप पता ये, जैसे गुना हो रहा था वैसे ही भाग हो रहा है, चीन में कोई परिवर्थन हो रहा है, चीन में कहीं पे भी कोई परिवर्थन हो रहा है, जैसे गुन का नियम था कि माइनस गुने माइनस प्लस होता है, तिससरे माइनस भागे माइनस प्लस होता है, कोई भी परिवर्तन रूल में नहीं होता है, इसलिए मैंने दोनों को आमने सामने लिखा कि आप देख पाओ कि कोई अंतर नहीं होता है, ठीक ना, चलिए, अब हम इसके आगे example से समझते हैं जैसे देखिए ये दोनों प्लस में ये भी प्लस में है ये भी प्लस में है तो भाग देंगे तो क्या आएगा प्लस ही आएगा तो बारे में भाग देंगे चार से तो कितना आएगा ती अब देखिए ये भी माइनस में है ये भी माइनस में है तो मैंने बताय तो एक माइनस में हो गुना हो प्लस से तो माइनस बनता है या फिर एक प्लस में हो गुना हो माइनस से तो क्या बनता है माइनस बनता है तो एक माइनस में और एक प्लस में हो भाग देंगे तब भी क्या बनेगा माइनस अचारत यहीं बाड़ा एक प्लस में है एक माइनस में हैं भाग देंगे तो किया बनेगा माइनस कियाज सभी बच्चों को Toby है जैसे गुणा करूल था वैसे भाग करूले बस वहां गुना करते थे यहां बाग पर है कुछ भी अंतर नहीं है एकदम आसान होता है एक दम आसान होता है चलिए, देखिए, यहां plus 3, plus 3, minus 3, minus 3, आगे बढ़ते हैं, तो यही बात यहां पर उटा गया है, कि plus में भाग देंगे plus से, तो plus ही आएगा, minus में भाग देंगे minus से, तो plus ही आएगा, अब minus में भाग देंगे plus से, यानि अलग-अलग चीन रहेगा, तो minus, plus में भाग देंग श्रकाइब यहां पर देखीना धम को दिसे थे मिला 7 सब्सका आगा होगा सभी अग debe sommes को में आपको भी सॉब कर रहूं जो भी अईसे करेगा मैं उसको हमेथा क्लास से भाद कर द penthouse अब उँखे दो भी patt क्लाश में नहीं जूर सकते हैं मैंने उनको भी रिमूर कर दिया। जो यह ऐ्या आनावस्तेक वाइट टाइप करते हैं उनको लिए हैं अब अज़े दो भू भीerson में नहीं जूर सकते हैं वाहर हो गया तो थो दो होता है सांती से बैठके पढ़ना होता है दूसरों को डिस्टर्व करेंगे तो class में बाहर कर दी जाए है हुए सभी वच्चों को clear न चलिए कुछ प्रस्न करते हैं कि ध्यान से देखिए गा कुछ प्रस्न करते हैं सभी बच्चे स्क्रीन पर देखेंगे ध्यान से देखिए, माइनस 10 में अगर भाग देना है, माइनस 5 से, क्या एक आंसर? आप लोग बताइए तो जल्दी से, बताइए जल्दी से आंसर, दोनों माइनस में है, दोनों माइनस में भाग देना है, मैंने क्या बताया था? कि माइनस में गुना किजिए माइनस से तो भी पलस होता है, आप माइनस में भाग किजिए माइनस से तब भी पलस होता है, दोनों एकी रूल पे काम करता है, यहाँ पे दोनों माइनस में है, तो माइनस 10 में अगर हम भाग देंगे माइनस 5 से, तो क्या प्लस फांसर में अगर भाग देंगे माइनस हे थांस्व. य कि अदे हैं वहया वै कि फिलुद तो भॉन चैब絹 अगर भाग देंगी मा ईनस छएट ciao तो आंसर क्या आएगा करेर है कि सबी बच्चे answer किजिए कि तुम आने बता दिया है कि माइनस में भाग देंगे माइनस से तो पलस आता है तो छे में दस साथ से भाग देंगए साथ में छे से बहल देंगे तो कितना आएगा दस अब माईनस भाग के माईनस कै बनजरेगा पलस तो ऐसंदो यह एक दम आसान है चली कोल सेक्षन में कि जिएगा माइनस पचास में आपको भाग देना है माइनस पांसे शबी बच्चे इसका आंसर करेंगे कहां आंसर करेंगे कोल सेक्षन एक्टम आराम से कोई जल्दवाजी नहीं करेंगा कर रहा हूं तो भास नामसे जो बैक्टा है मैं आपको क्लास से बाहर कर रहा हूं ठीक है आणावसे क्माई कोन कर रहे हैं बार-वार क्लास से बाहर हो जाएंगे एक अभी दे रहा हूं पहले solve कर लिजे चलिए पॉल में answer किजिए का सभी बच्चे अराम से जल्द बाजी नहीं है अराम से सभी बच्चे answer करेंगे कोई जल्द बाजी नहीं है कि दो बच्चों का अंसर गलत होगे सिर्फ जल्दी जल्दी में राय नाम से जो बच्चा है आप बार-बार हाथ का बटन मत दबाया किजिए राय सिंग नाम से जो बच्चा है हुआ हुआ है सर मुझ से गल्द चलिया चल्द बाजी किजिएगा तो गलत भी होगा चलिए लास्ट के टेन से के टेन नाइन एट सेवन सिक्स फाइब फोर ट्री टू वन देखिए एक्टम आसान सवाल था लाएनस में भाग देते हैं माइनस से तो माहिने बता रखाऊं कि पलस हो जाता है तो माइनस पचास और माइनस पांच से भाग देंगे तो कितना आएगा? अब माइनस आएगा कि प्लस तो प्लस आएगा. तो आंसर क्या आएगा? प्लस दस यानि ओप्शन डी जो है करेक्ट है. अगर किसी बच्चे को डाउट है, तो N टाइप किजिए. खिलियर है तो Y टाइप किजिए. जल्दी से. हिले रहे? किलियर है सभी बच्चों को? किलियर है ना? चली. nेक्स्ट प्रस्ने कीजिए. इस प्रस्ने का उतर हो जाएगा option D. नेक्स्ट प्रस्ण किजिएगा अगर यह है पचास इसमें आपको भाग देना है माइनस पांच से तो आंसर क्या आएगा आंसर किजिए जल्दी से सभी बच्चे चैट सेक्षन में सिम्पल सी बात है यहां पे जो पहला है यहां पे पचास पलस में है और भाग देना है माइनस से तो पता ही आप लोगको पलस में भाग देंगे माइनस से तो माइनस आएगा यहां पे माइनस दस हो जाएगा आंसर चलिए नेक्स प्रस्ट न किजिएगा ध्यान से माइनस एक सो पचास इसमें आपको भाग देना है भाग देना है आपको 15 से बताइए आंसर क्या होगा आंसर बताइए सभी बच्चे आंसर बताएंगे क्या होगा सिंपल सा कोशन है माइनस से ये पहला आप भाग देंगे पलस से तो क्या आएगा माइनस ही आएगा तो देर सो में 15 से भाग देंगे तो दस आएगा पलस होगा कि माइनस तो माइनस होगा एक प्रस्ना और कर देजिए चलिए सेम टुशे मांचर आ रहा है बार बार चलिए वैरी गूड एक प्रस्ना है पोल सेक्षन में किते है माइनस 179 में आपको भाग देना है 13 सवी बच्चे पूल सेक्षन में आंसर करेंगे जल्द वाजी नहीं है आराम से सॉल्व किजिए खिर पूल सेक्षन में आंसर किजिए आपत पूस्पा ने जो आंसर किया पूर्णी रूप से गलत ए जो ड्छे आंसर किया है कुछपा ने एक दम गलत है कि अधाने एक फिस्टीश की जल्दबादी रहती है स्वाल किजिए कॉपी पर पहले तर्मन यह भी तक पॉल सेक्षन में नहीं किया है तो चार्ट सेक्षन में तो गलत किया है ना आपने अराम से सभी बच्चे पहले 13 से भाग दिजिए 169 में अदेखिए कितना आता है फिर सोचिए कि पलस में आएगा कि माइनस में आएगा अराम सेक्षन में आएगा आता है झाने कि आपका लेकिन पोल्क सेक्षन के टाइम एंसर मत दिखाया किजिए पोल जब रहता है तो आंसर नहीं दिखाना है जुगल की सो नाम से जो बच्चा है आंसर नहीं दिखाना है लास्ट के टेन सेकेंड हो टेन नाइन एट सेवन सेक्स पाइब फोर थ्री टू वन चलिए इस प्रसन का उत्तर होगा करते हैं अगर डाउट है तो एक्सट प्रसन करते हैं कि इस प्रस्ण का उतर हो जाएगा माइनस तेरा अगला प्रस्ण ध्यांस दिखीएगा अगर मैं लिख दूंग हागा माइनस दी इसका आंसर किजिए तु तभी बच्छे क्या आएगा आराम से सभी बच्छे स्वल्व किजिए तू हाइगा हा ग馅 referendum को तूंगे तूंगे में शॉाह सो में जाराम से समय की हाइगा खिराओ आराम से फ्याएगा अगलापा आराम से क्या स स॥ल्व तूंगे तूंग जारा हाईगा हागा है दीखिए मैंन एक प्लस में है आप भाग देना है माइनस से तो आंसर क्या आएगा माइनस में अब एक हजर देश्व में भाग देगे तीन से तो 3 3 का 9 चार्ग तेन बारह और 3 एकम 3 माइनस 341 जो है अंसर हो जाएगा किरियर सभी वच्छो को अगर doubt है तो n टाइप किजिए clear है तो y टाइप किते हैं एक डम आसान था चलिए next प्रस्न किजिए जल्दी से 2020 में अगर हम भाग देते हैं minus 10 से तो बताइए क्या आएगा चाहत सोल्यमी तो प्रस्ट पहले करें फीर सेक्षन में अंसर करें जल्दबाजी कर storms तो पहले के स्वे कोफे सुल्ब करेंगे फिर प्रस्ट प्रस्ट पहले कोफ़ीreten अंसर करेंगे दे क्षिएगा आ जल्द वाजी किजिएगा तो गलत हो जाएगा अराम चे किजिए देखिए पहला ही आंसर बच्चा का गलत हो गया एक सो दो में और बारे में अंतर नहीं नजर आ रहा है आप लोगों को एक सो दो और बारे में अंतर नहीं है पता ही है ना बारह आंसर कर रहा है कुछ बहुत है जो बच्चे सबसे जल्दी करते हैं उन्हीं का गलत होता है स्टाठिंग में चार बच्चों आंसर कि पि Marin 4 नहीं फली हीम बांट की जल्द्बाद जी में ही गलत होता है मजट है यह 1020 में ड़ से भाग देने नहीं आ रहा है तो फिर किया ही मतलब हो प्लस माइनस की तो बात की बात है, आपको भागी दिने नहीं आया है, चार बच्चों का गलत इसलिए है क्योंकि उनको भाग देने नहीं आया है, यानि एक हजर बीस में अगर दस से भाग देंगे तो क्या आएगा उनको यहीं नहीं पता है, प्लस माइनस का खेल तो बात की बात है, आदे बच्चों का गलत है, और शिर्फ इसलिए क्योंकि उनको भाग देने नहीं आया, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 7, 4, 3, 2, 1. सबसे पहली बयाद कि 2020 में अगर 10 से भाग देंगे तो 1-0 कट जाएगा तो 102 आएगा. 5 लड़कों ने माइनस बारे को आएगा 102 आब देखिए उपर में प्लस है, इस में भाग देंगे माइनस है तो आएगा. क्योंकि भाग देंगे 102 और पलस में भाग देंगे तो माइनस आएगा तो आएगा तो आँसर एगा option से. कौन बच्चे से जिनों ने माइनिस वारे को अंसर किया था बदेए तुम आई कौन करके जी मन तो नहीं किया जी माइनिस डो के जी चलिको आप लोग को हूम वर्क में नहीं दे रहा हूं क्यूंकि आप लोग की उस्कूल से बहुत सारा कार्या मिल रहा होगा तो आप लोग इसी का revision कर क्या हैंगे जो class का recording रहता है ठीक है और इसके आगे हम लोग next class में पढ़ेंगे कोई doubt होगा तो अभी